Hello everyone, welcome to my channel. दोस्तों मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि मैंने आप सबसे प्रॉमिस किया था कि मैं अपना बेस्ट skin care भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, तो ये उसी में से एक पार्ट है। दोस्तों मुझे Diamond फेशियल बहुत पसंद है और ख़ास तौर पे vlcc का। जी हाँ दोस्तों, इसका रिज़ल्ट इतना परफेक्ट आता है, इतना अच्छा आता है कि फिर आपको मेकअप करने की ज़रूरत नहीं होती है। सिक्स स्टेप्स हैं और ये छोटे-छोटे से आप देख रहे हैं कंटेनर कितने क्यूट लग रहे हैं ना। और ये मैं तीन बार यूज़ करती हूँ। इतना प्रोडक्ट होता है इनके अंदर कि आप इसे इजीली यूज़ कर सकते हैं। एटलीस्ट अगर मैं थ्री टाइम यूज़ करती हूँ तो आप लोगों को टू टाइम तो आराम से ये सफिशिएंट होगा। और इसमें सारे स्टेप्स लिखे होते हैं, कितनी इसमें मात्रा दी गई है, सब कुछ इसमें लिखा होता है, कैसे आपको क्या यूज़ करना है। तो इसे इस्तेमाल करना और इसे वापस से बंद करके रखना, स्टोर करना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। तो चलिए हम फेशियल शुरू करते हैं। फेस वॉश मैं सुबह ही की थी, अभी इस टाइम मैंने नहीं किया है। और इसका फर्स्ट स्टेप जो है वो क्लिनज़र कम टोनर का है। और इतनी परफेक्ट प्यारी सी इसकी खुशबू आती है ना कि आप मगन हो जाओगे। बस एक प्यारा सा म्यूज़िक लगाओ और अच्छी तरह से मसाज करते हुए अपने फेस के ऊपर इसे अप्लाई करना है बहुत अच्छे से। इसमें आपको टाइम भी दिया होता है कि टू टू थ्री मिनट आप इसे यूज़ कीजिए बाकायदे पूरे नेक एरिया में, जहाँ पे भी आप पूरी तरह से फेशियल करना चाहते हैं वहाँ पे आप इसे अप्लाई करते चलिए और बहुत ही प्यारा सा चेहरा आपका ग्लो करता चलेगा। इसके बाद इसे वेट वाइप से आपको साफ़ कर लेना है अच्छी तरह से, फेस धोने की ज़रूरत नहीं है। और आप देख सकते हैं कि मैं बहुत आराम से रगड़ रगड़ के इसे नहीं क्लियर कर रही हूँ। सेकंड स्टेप इसका है डायमंड स्क्रब और ये एकदम ट्रांसपेरेंट सा है, इसमें हल्का सा लिक्विड होता है। मैं इसे टैप करना भूल गई थी, सो लिक्विड पहले आ गया और इसकी क्रीम जो है बाद में आई, तो मैंने वापस से इसे टैप करके फिर से लिया है। देखिए कितना क्रिस्टल क्लियर दिख रहा है ये। और ये भी आपको थ्री टू फोर मिनट लिखा हुआ है क्योंकि ये ना बहुत बारीक बारीक सा इसमें छोटे छोटे से कण होते हैं जो आपकी त्वचा को बहुत अच्छे से क्लीन कर देते हैं। सो, इसे अप्लाई करने के लिए मैं ख़ास क्या करती हूँ, मेरे चीक्स तो ऑलरेडी क्लियर क्लियर दिखते हैं, बट नोज़ एरिया में कहीं कहीं पे आ, हमें ब्लैक हेड्स नज़र आने लग जाते हैं, काफ़ी दिन हो जाते हैं तो तो उस एरिया को ज़्यादा अच्छे से डीपली रब करना है और बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं रगड़ना है, बहुत स्मूथ हैंड से आपको इसको रगड़ना है। इसमें थ्री टू फोर मिनट लिखा है, मगर मैं फाइव मिनट इसमें स्पेंड करती हूँ क्योंकि मैं बहुत धीरे धीरे बहुत इत्मीनान से स्क्रब करती हूँ। और जो एरिया आपको थोड़ा पिगमेंटेड लगता है उस एरिया को भी आपको बहुत अच्छे से क्लियर करते चलना है। कभी कभी हमारे चेहरे पे या हमारी त्वचा में शेड्स आ जाते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये कितना ट्रांसपेरेंट है और मेरे हाथों में भी वो अलग से डायमंड जैसा नज़र आ रहा है। जो लोग इसे यूज़ करते हैं वो समझ रहे होंगे कि मैं क्या एक्सप्लेन करना चाह रही हूँ, बट ये facial किट मेरी सबसे ज़्यादा फेवरेट है। बस अब इसके बाद आपको अपना फेस धुल के आना है। जी हाँ दोस्तों, इसे आपको वाइप आउट नहीं करना है, अच्छी तरह से आप धुल के आइए। और अभी ही आप मेरे फेस पे जो पिंकिश पिंकिश ग्लो देख रहे हैं वो इसी का कमाल है। और ये स्क्रब मेरा फेवरेट है, अगर ये मुझे अलग से मिलेगा तो मैं ज़रूर से इसे परचेज़ करूँगी। थर्ड स्टेप इसका है डायमंड डिटॉक्स लोशन का। और दोस्तों ये जो लोशन है ये इतना खुशबूदार है, इतना बढ़िया है कि मैं क्या ही बोलूँ। मुझे इसकी खुशबू बहुत अच्छी लगती है। इसे बहुत अच्छे तरीके से मसाज करते हुए अपने फेस पे अप्लाई करना है। सो मैं सर्कुलर मोशन में इसे जो है करते हुए अप्लाई करूँगी। जैसे हम facial करते हैं, मसाज करते हैं बहुत अच्छे से अपने फेस की, वैसे ही मैं इसमें भी टाइम स्पेंड करूँगी। इस इसमें टाइम नहीं लिखा हुआ है कि आपको कितनी देर में इसे ऑब्जर्व कराना है, क्योंकि ना तो हमें इसे वाइप आउट करना है ना ही हमें इसे पोंछना है। लेकिन मैं इसे जैसे हम अपना facial कायदे से करते हैं वैसे ही मैं इसमें भी कम से कम पाँच से सात मिनट स्पेंड करने वाली हूँ। जब भी मैं ये step by step facial kit use करती हूँ तो बहुत इत्मीनान से कम से कम आधा घंटा मैं अपने पूरे के पूरे फेस को देती हूँ। तो ये जो है तो आपके पास टाइम हो तभी आप इसे इस्तेमाल करें। और जैसे जैसे स्टेप्स मैं आपको बता रही हूँ ऐसे ही स्टेप्स में आप अपने फेस की अच्छे तरीके से मसाज कीजिए। आपके जो चीक्स हैं वो प्लम्पी नज़र आने लग जाएंगे। और सर्कुलर मोशन में जब हम अपने आई एरिया की मसाज करते हैं तो वहाँ पे जो डार्क सर्कल बनने लग जाते हैं ना, उसमें इम्प्रूवमेंट होता है। और ये है हमारा अगला स्टेप, डायमंड मसाज जेल। और ये पूरा जेल की तरह है, ट्रांसपेरेंट। और मेरा कैमरा यहाँ पे बहुत ज़्यादा जूम हो गया था या नीचे हो गया था, मुझे अंदाज़ा नहीं लगा। और इसकी स्मेल मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, ऐसा लगता है हम किसी मेडिकल उसमें हैं, सारी दवाइयों दवाइयों जैसी इसकी स्मेल आती है। लेकिन चूँकि यही मेन मसाज जेल है तो इसके लिए तो हमें खासा टाइम स्पेंड करना ही पड़ेगा, क्योंकि इसमें लिखा हुआ है कि आपको फाइव टू टेन मिनट अच्छे तरीके से अपवर्ड मोशन में, सर्कुलर मोशन में आपको जो है मसाज करनी है फेस की। और मसाज करने का तरीका वही है जो मैंने इसके लोशन के साथ किया था। सो, पूरे के पूरे स्टेप्स मैं आप लोगों को बहुत इत्मीनान से समझा रही हूँ, दिखा रही हूँ, ताकि कहीं कोई कन्फ्यूज़न ना हो। और हर स्टेप में मेरा ये आई एरिया ज़रूर शामिल होता है, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मुझे डार्क सर्कल हो। और आप लोग जब भी कभी घर में भी मॉइस्चराइज़र या कोई लोशन लगाते हैं तो इस बात का ध्यान रखिए कि हमें प्रोसेस यही रखना है, फटाफट बस चेहरे पे चुपड़ा और चल दिया ऐसा नहीं करना है। आपको मसाज करनी है किसी भी तरह के लोशन के साथ। इसे धुलने की ज़रूरत नहीं है, इसे हमें केवल वाइप आउट करना है।
फिफ्थ स्टेप इसका है मास्क, और ये वॉशेबल है, ये आपको पील नहीं करना है, वॉशेबल है। और इसके बाद की क्लिपिंग हो गई है मिस, क्योंकि मैंने मास्क लगा लिया था और उसे जो है <laughs> पता नहीं कहाँ मैंने कर दिया, पॉज किया या क्या किया पता नहीं। और इसे आपको 10 से 15 मिनट लगा कर रखना है, फिर आपको इसे वाइप आउट करना है टॉवल के साथ। लेकिन मैंने इसे वाइप आउट करने के पहले अपने हैंड्स को गीला करने के बाद थोड़ा सा इसके साथ भी मसाज कर ली है और रिज़ल्ट आपके सामने है। यहाँ पे मेरा बेटा आ गया था, सो मैं उससे थोड़ी सी बातें करने लग गई थी। अब टाइम है हमारे लास्ट स्टेप का, जो कि है six step oil free moisturising gel. जी हाँ दोस्तों, इस ये ऑयल फ्री है तो बिल्कुल भी आपको प्रॉब्लम नहीं है। जिन लोगों को पिंपल्स वगैरह होते हैं उनके लिए ये बहुत अच्छा है। इसे बहुत अच्छी तरह से अप्लाई करना है टैप टैप करते हुए, क्योंकि ये लास्ट स्टेप है। जितना स्मूथली, जितना अच्छे से हम इसे अप्लाई करेंगे अपने फेस पे, उतना अच्छा ये वर्क करेगा। और इसे लगे रहने देना है, ना तो इसके बाद हमें अपना फेस धुलना है और ना ही कुछ और अप्लाई करना है। आप लोग मेरे फेस पे क्लियरली रिज़ल्ट देख सकते हैं, कितना प्यारा ग्लो आया है, कितना अच्छा लग रहा है। और ये ग्लो एक दिन के लिए नहीं है, ये पूरे हफ्ते भर वर्क करेगा, क्योंकि फेस्टिवल के टाइम में मैं मेकअप बिल्कुल नहीं करती हूँ, सिर्फ बिंदी, लिपस्टिक, काजल, इसके अलावा मैं कुछ अप्लाई नहीं करती हूँ, इवन पाउडर भी अप्लाई नहीं करती हूँ। तो जो भी मेरा ग्लो होता है वो नेचुरल होता है, इसलिए मैं फेस्टिवल के टाइम पे ये सारे प्रिपरेशन ज़रूर कर लेती हूँ अपने चेहरे पे। थोड़ा सा जूम करके भी दिखा दे रही हूँ, बाहर की लाइट में भी दिखा दे रही हूँ। फेस मेरा जो है बहुत क्लियर, बहुत साफ़ हो गया है और शाइनिंग बहुत अच्छी आई है। और हल्का फुल्का सा अभी पिंकिश पिंकिश लग रहा है क्योंकि हमने अभी अभी इसकी मसाज की है। तो नेक्स्ट जब भी कभी हम कुछ वेयर करेंगे, कुछ भी करेंगे, तो इसी तरह हमारा फेस ग्लो करेगा। सो इसी के साथ मैं अब आप लोगों से ले लेती हूँ विदा। बताइएगा मुझे ये skin care आप लोगों को कैसा लगा। Step by step मैंने पूरा एक्सप्लेन करने की कोशिश की है और आप लोग भी इसी तरह अपने स्किन की केयर कीजिए, ख्याल रखिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, tata, bye bye. अपना ख्याल रखिएगा दोस्तों। जो लोग न्यू हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक कीजिएगा और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ उसे शेयर कीजिएगा। Bye bye, good night.